madhya pradesh में लोकसभा चुनाव के चारों चरण खत्म हो गए हैं। अब प्रत्याशियों के भाग्य का फैसला इवीएम में कैद हो गया है। वहीं पिछले चुनाव की बात करें तो इस बार 8 प्रतिशत मतदान में गिरावट दर्ज की गई है। Congress कम मतदान से खुश नजर आ रही है। Congress नेताओं की माने तो कम वोटिंग प्रतिशत से सीधा सीधा उन्हें फायदा होगा। वहीं दूसरी ओर कम वोटिंग प्रतिशत से बीजेपी में चिंता बनी हुई है। इसका सीधा असर बीजेपी के उन मंत्रियों पर पड़ेगा जिनके क्षेत्र में कम मतदान हुआ है, या कहें कि उनकी कुर्सी भी जा सकती है। जानकारी के मुताबिक मध्य प्रदेश में लोकसभा चुनाव में करीब 20 साल बाद मतदान प्रतिशत में गिरावट दर्ज की गई है। लेकिन मतदान प्रतिशत के गिरने के बाद भी ना तो बीजेपी खेमे में कोई चिंता है, ना ही Congress में कोई डर दिखाई दे रहा है। जबकि पिछले चुनाव में Congress महज एक सीट लाने में कामयाब हो पाई थी। वहीं बीजेपी का कहना है कि Congress के पास कार्यकर्ता ही नहीं बचे हैं जो मतदान के लिए काम कर सकें। वहीं दूसरी तरफ Congress इसे भगवा लहर का समाप्त होना बता रही है।